Hello, Everyone Welcome back to my channel I am Poonam Lohan अगर आप मेरी चैनल पर नए हैं और मेरी वीडियो को पहले बार देख रहे हैं तो प्लेज मेरी चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें कर्मेंट करें, शीर करें और साथ भी बैल आइकन को ट्रेस करें ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो बें डालू और वह सबसे पहले आप लोगों के पास पहुँचें जैसा कि हाँ आपको पता है कि यहाँ इस चैनल पर PGT साइकोलजी और पैड़ागोगी की सीरी शुरू हो चुकी है उस में से काफी कुछ टोपिक हमने कवर कर लिए हैं तो कल की वीडियो में हमने इंटलिजेंसी के बारे में पढ़ेंगी कि टेस्ट क्या है कि सबसे पहले जो टेस्ट बनाया गया था वो 1905 में बनाया था इंटेलिगेंसई के बारे में जो बीनी ने बनाया था तो आज हम उसी टेस्ट के बारे में थोड़ा सा डिटेल में बढ़ेंगी कि टेस्ट क्या है क्योंकि अब तक आप लोगों ने सिर्फ इसका नाम सुना है कि सबसे पहले टेस्ट 1905 में बनाया गया था जो बीनी ने बनाया था इसके बारे में जो मेंली पैड़ागों की किस टूडेंट हैं जो हमारे साइकोलोजी के सब्जेक्ट से नहीं है जो दूसरे सब्जेक्ट से बिलोग करते हैं उनको सिर्फ इतना ही पता है कि पहला टेस्ट 1905 में बना था तो आज मैं आपको इस टेस्ट की डिटेल करवाओंगी कि यह टेस्ट क्यों बनाया गया था कैसे बनाया गया था और इसमें बच्चों के किस किस एरिया को मेजर किया भी कहा जाता है इस इंडिविजुली एडिमिस्टेटिड इंडिलिजिंस टेस्ट मतलब यह व्यक्तिकत रूप से एक व्यक्ति पर एक बार में ही यूज किया जाता है इस टेस्ट को हम गुरुक में अप्लाइग नहीं कर सकते हैं जैसे अगर मुझे मेरे उपर इस अप्ल आइटम कहां गया थे इस टोटल आइटम तीस थी तो यह किस किस एरिया को मेजर करता है मेंली स्टुडेंट्स के यह लैंग्विज यूज कि एक बच्चा अपनी भाश्या को कैसे यूज कर सकता है तिंकिंग कि उसका चिंतन कैसा है कैसे वह अपनी डेली लाइफ में दिर किये गई थे इस टेस्ट में डिफिकल्टी लेवल असेंडिंग ओडर में था यानि कि जो यह टेस्ट बनाया गया था और जो इसमें डिफिकल्टी लेवल को यूज किया गया था वो लेवल एक असेंडिंग ओडर में था कि पहले हलका थोड़ा सा मतलब जो डिफिकल्टी मैली प्रिंसिपल्स क्या होती है उसकी मानताई कि जो टैस्ट बनाया गया है वहकी इस डिफ्रेंस को लाया गया था कि जिसे बच्चों की आयूब बढ़ते जाएंगे जैसे जैसे आप ग्रोह करते जाएंगे वैसे वैसे उनके जो abilities है वो भी developed होती चली जाएंगी और जो हमारा general mental ability है इसका मतलब ये है कि इसमें बूद्धी के जो अलग-अलग तत्व होते हैं अलग-अलग जो component है उनको समझने की जरूरत है कि एक रेक्ति है जो reasoning भी कर लेता है अच्छे से comprehension भी कर लेता है साथ ही कि thinking भी अच्छी कर लेता है decision making भी कर लेता है तो वो किन-किन factors को मिला कर अपनी इस काम को complete कर पाता है उसको बोला गया journal mental ability तो clear है कि इसके दो principles है age difference principle दूसरा journal mental ability principles अब थोड़ा सा इसकी introduction के बारे में बात करते हैं कि इस test को क्यों बनाया गया था इस test का mainly reason यह था कि इस test का निर्मान mainly जो French सरकार थी उस सरकार ने कुछ psychologist को यह आदेश दिया था कि जो हमारे mentally बच्ची है उनकी measurement हम कैसे कर सकते हैं तो जो हमारा बीने था और जो सीमन था यह उस समय वहां उस French में doctor थे medical doctor थे तो इन दोनों को यह काम सोपा गया था किसने सोपा था French सरकार ने काम सोपा था तो उस कारिय को सोपने के बाद इन लोगों ने इसके उपर काम किया और अपने स्केल का नाम बीने सीमन स्केल रखा और इसमें उनने 30 आइटम को इंक्लूड किया कि सबसे पहले हम के और 30 आइटम को ही इंक्लूड करेंगे और उनके बेश पर उन बच्चों की लेंग्विज यूज उनकी रिजनिंग उनकी कमप्रीहेंशन और साथ इनकी thinking को वो measure करेंगे और इस test को individual administration intelligence test बोला गया जैसे हमें आपको बताया है कि ये व्यक्तिकत रूप से use किये जाने वाला test है कि एक बार के वल एक ही व्यक्ति पर इसको apply किया जा सकता है साथ में दो व्यक्तियों के उपर इसको apply नहीं कर सकते और जैसे जैसे कोई काम शुरू होता है तो उसमें कुछ ना कुछ कम्या रह जाती है और फिर क्या करते हैं उसको सुधारने के लिए कुछ उसमें revision के जाती है कुछ उसमें add किया जाता है ऐसे ही 1908 1908 में इस test में mental age के concept को जोड़ा गया mental age जो अभी इस वो वीडियो देखें मैं इसका link description box में डाल दोंगी आप वहाँ से उस वीडियो को देख सकती है 1908 में इसमें second revision किया गया कुछ कम्या मिली तो उस कमी को दूर करने के लिए यहाँ पर mental age के concept को यहाँ पर जोड़ दिया गया और इसमें 58 items हो गई थे जो 1908 में किया गया था पहले हमारे कितने थे हमारे 30 items थे फिर इसमें 58 items हो गई थे third revision 1911 में किया गया था इसमें ऐसा कुछ नया concept नहीं जोड़ा गया mainly यह simple revision थे तो इसके बाद 10 food revision किये गए थे जो बीने test के लिए बहुत ही कांगर साबित हुए है Stanford revision इसका पहला revision हुआ था 1916 में जो टर्मन ने किया था टर्मन ने क्या किया था इसमें IQ IQ को जोड़ दिया था और two form इसमें use के गई थे जिसको L form और M form इसको बोला गया था अब IQ IQ क्या है आपका इंटलिजेंसी क्यूटेंट है जो मैंने लास्ट वीडियो में समझाया है कि IQ हम कैसे निकालेंगे उसके लिए आपको लास्ट वीडियो देखने पड़ेगी तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा तो वहां से आप MA की मैंटल एज क्या है IQ क्या है इन दोनों को वहां से आप समझ सकते है इसके बाद 1937 में इसमें 2nd revision किया गया जो हमारा Stanford revision था यह Terman और Merrill ने किया था इस test को अब यहाँ पर एक नया नाम दिया गया जिसको बुला गया बीने 1937 या नया संचोदन Stanford बीने test इसको कहा गया इसमें भी 2 form अपलाई किये गये थी यानि कि 2 form इसके अंदर फिल करवाई जाते थे और वो form भी L form और M form के नाम से ही परसीद थे इसके बाद 1960 में इसमें 3rd revision किया गया जो हमारा Stanford revision ही था इस revision को 2 साल से 22 साल और 11 महिने कि जो हमारे बच्चे हैं उनके उपर अपलाई किया गया है यानि कि जो 2 साल के हो चुके हैं 2 year 2 22 year and 11 month clear आपको कि 1960 में revision किया गया था वो जो test आया था वहाँ पर क्या बताया गया था कि इस test को जो 2 साल से लेकर 22 साल और 11 महिने के बच्चे हैं उन पर इसको अपलाई किया जाएगा फिर 1986 में से 4th revision किया गया जो denialer hoppings ने किया था इन्होंने क्या बताया कि इस test को 2 साल से 33 साल तक के बच्चों पर अपलाई किया जा सकता है यहाँ पर mental age के concept को हटा दिया गया और SAS standard age score इसमें जोडा गया अब standard age score क्या है यह IQ की तरह ही होता है means जैसे हमने IQ निकाले थी वैसे ही इसको निकाला जाता है SAS means कि मान लिजिए कोई बच्चा 10 साल का है और वह अपने साथ यानि कि 10 साल के बच्चे से अगर ज़्यादा काम कर लेता है तो उसका SAS हाई माना जाएगा means उसका standard age score हाई होगा अगर मान लिजिए वह उसका 10 साल के बच्चे के जितना काम नहीं कर पा रहा है अपने लेवल के अनुसर काम नहीं कर पा रहा है तो उसका SAS क्या जाएगा लो में जाएगा और यही बात हमारी IQ में थी कि अगर उसकी mental age जादा है chronological age कम है तो उसकी IQ हाई जाएगी यही हमारा SAS में हमने apply किया है तो clear आपको SAS क्या है और इस revision में क्या किया गया था mental age के concept को यहां से हटा दिया गया था और SAS को यहां पर जोड़ दिया गया था SAS is equal to IQ IQ की तरह ही होती है यानि कि जो बच्चा अपनी equal age के उपर काम करता है तो उसका SAS हाई होगा अगर माली जीव है अपनी age के अनुसर काम नहीं कर पा रहा है वह कम काम करता है तो उसका SAS low होगा अब देखिए कि कोई विक्ती 10 साल का है और उसने काम कर लिया अपने 10 साल के लेवल के कोड़िए यानि कि वह 12 साल तक उसने काम किया यानि कि वह 10 साल का है उसने काम किये है जो 12 साल के बच्चे है उसके लेवल के कोड़िए तो उसका SAS high चला गया अब वही 10 साल का है तो उसने क्या किया 9 साल तक के level का ही काम किया अपने level पर तक भी नहीं पहुंचा तो हम यहां क्या बोलेंगे कि उसका S A S वो low है यह क्या है आपका IQ की तरह ही है फिर इसमें 5th revision भी किया गया है 5th revision 2003 में किया गया यानिक इसको revision बोला गया 2003 यहां पर इस test को क्या नाम दिया गया S B 5 इसको क्या नाम दिया गया S B 5 यानिकी Stanford Bennett Test 5 का means है कि यहां पर 5 factor लिए गई है यानिकी जो scale है जो भी हमारे बचों की IQ या फिर उसकी age को measure करना है तो वहां पर 5 factor को use किया गया कि 5 factor क्या है वो यह 5 factor है fluid reasoning, knowledge, quantitative reasoning, visual special processing और working memory तो इस test में जब इसको revise किया गया था 2003 में इसमें 5 वा revision था और age क्या थी यहां 2 साल से लेकर 90 साल तक के बच्चों के पर इसको apply किया चाह सकता यानिकी 2 year to 90 year 2 साल से लेकर जो 90 साल तक के basic है उन पर इसको apply किया गया है और इस revision में 5 factor को जोड़ दिया गया था और यहां पर इसका नया नाम क्या रखा गया था Sb5, Stanford Binet Test 5 5 का means है कि यहां पर 5 factor होते है 5 factor क्या है fluid reasoning, knowledge, quantitative reasoning, visual special processing और working memory अब यह देखते हैं कि जो fluid reasoning है उस fluid reasoning में किस तरह के question पूछे जाते है या वो कैसे होता है इसमें देखें fluid reasoning में कैसे पूछेंगे कि जो चीजें समान समान दिखाई देती है जो equal equal color की होती है हम उसमें mainly difference करके पूछते है जैसे यहां पूछेंगे कि save हमारे लाल शल्गम से कैसे difference है क्योंकि save भी लाल होता है और जो शल्गम वो भी लाल होती है तो यहां पर उनसे difference पूछेंगे कि जो save है और जो लाल शल्गम है उन दोनों में क्या भींटा है कि क्यों हम save को save बोलते हैं शल्गम कुम शल्गम बोलते हैं ऐसे ही भालू, चीता और भाब यह सभी क्या जंगली जानवर हैं और सभी की अपनी अपनी एक आपिलिटी हैं तो हम यहाँ पर यह पूछेंगे कि यह तीनों कैसे एक दूसरे से भिन हैं तो यह क्या है इनकी फ्लूड इंटेलिजन्सी quantitative reasoning में हम क्या पूछेंगे इसमें हम number होते हैं जैसे इसके माध्यम से उन problem को समाधान का एक परिणाम पूछा जाता है या समस्याओ का समाधान किया जाता है जो numbers में होते हैं अब माली जी यहां पर हम उनसे पूछ सकते हैं कि 4 multiply by 5 by 0 multiply by 10 equal to 12 कि यह जो quantitative aptitude है जो यह आपकी problem है इसको आप solve कैसे करेंगे तो यह क्या है यहां पर numbers होते हैं numbers के according क्या किया जाता है उनकी quantitative aptitude को measure किया जाता है जैसे आपके stat में जो एक portion आता है reasoning का उसमें आपके हैं हर्याना जी के quantitative aptitude अब वो देखिए जो quantitative aptitude है आपका पहले से ही निधार्थ किया गया है कि जो हमारा intelligence test है जो बीने ने दिया था वहां से आपकी उस ability को measure किया जाता है कि आपके अंदर कितनी कितनी level में quantitative aptitude की intelligence आपके अंदर है और अब बात करते है knowledge जो इसका एक बीच में एक factor कि दिया गया कि knowledge क्या होती है जैसे आकाश में तारे रात को दिखाई देते हैं दिन में दिखाई क्यों नहीं देते हैं जो knowledge आपका ज्यान है जैसे भारत का प्रधान मंतरी कौन है वासकोडियमो गामा भारत का बाया था भारत के राजधानी क्या है ये सब क्या है आपके ये आपके knowledge है जो आपको जिसमें आप तर्क भी तर्क कर सकते हैं अब है विज्वल स्पेशल प्रोसेसिंग इसमें क्या किया जाता है विज्वल स्पेशल प्रोसेसिंग में क्या किया जाएगा जैसे पिक्चर स्पजल्स होते हैं जैसे पेपर में भी आपके आता है कि तो आपके पास पिक्चर दी ज पुलिज यहां से आपकी मिल जाती है फिर आपकी डारेक्शन जैसे आपके कोशन्स आते हैं कि पहले राम पस्ची में 10 किलमेटर चला है फिर वहां से बाय घूम गया तो बता वह कौन सी दिशा में है तो यह क्या है आपके वीजल स्पेशल रिस प्रोसेसिंग ही है और यह को आपके वहां पर यह आते हैं तो देखिए बीने ने पहले एक टेस्ट अप्लाइब कर दिया जहां पर हम हर वेक्ति की इंटेलिजन्सी के लेवल को मेजर कर सकते हैं तो जहां से यह हो जाएगा और लास्ट है आपके वर्किंग मेमरी में क्या होगा कि अभी जो मैं आपको बोल रही हैं कि आपको समझ आ रहा है वो आपके क्या है वर्किंग मेमरी है इसमें भी कुछ कोशन्स पूछे जाते हैं जैसे इसमें मैं आपको कुछ वर्ड बोलूंगी और फिर मैं बोलूंगी कि जो मैंने बोला है वो लास्ट में मैंने कौन सा वर्ड बोला था वो आप बोले के बताइए या फिर इसमें यह भी हो सकता है कि मैंने आपको बताया कि 12345678910 अब मैं यह बोलूंगे कि जो मैंने कांटिंग आपको बोली है आप इसको मुझे उल्टी दिशाय में बोलकर बताइए यह एक इजी लेवल है आप इसको जल्द से बोल भी सकते हैं और इसम बाद हमने से बोल दिया उसके बाद हमने आम बोल दिया इसके साथ हमने एक वर्ड और बोल दिया शल्गम बोल दिया कुछ भी बोल दिया तो अब यहां क्या होगा कि जो मैंने वर्डिंग आपको बोली है इसको आपको विप्रीट करके सुनाना है कि मैंने लास्ट में कौ उसको Sb5 का नाम दिया गया है, Sb5 का नाम मतलब क्या है, Standford Bnet Test, 5 का मतलब है कि यहाँ पर 5 फैक्टर लिये गए थे, और 5 फैक्टर मैंने आपको यहाँ करवा दिये हैं, अब देखती हैं कि इसमें से हम क्या ढूंड कर निकालते हैं, कि इसमें IQ या फैक्टर जो उसका नाम वर्बल वर्बल क्या है, जो आपने बोल कर बता दिया, और एक क्या जो आपने बोला नहीं, सिर्फ आपने उसको Non-Virbal में, यानि की इशारों में करकर समझा दिया, तो हमारे जो पांच फैक्टर थे, उसको हम दो डोमेंट पर मेजर कर या हैं, यहां से आपके पास अगर 5 यह सिर्फ करा इस किर दोंटमेडेश्यूं सिर्फ लिए है अगर हम उन पांचों फेक्टर के दो डाइमेंशन से लेते हैं तो आपके दस सब्टेस्ट हो जाएंगे फिर है कि जो हमारे पांच फेक्टर थे जो वहां पर फोम आए हैं या अपने उनको फिल किया है जैसे आपके फ्लूड इंटेलिजेंसी में कितने कोशन डाले गई ह हैं फिर आपके जो नोलेज हैं उसमें कितने कोशन आपके पूछे गई हैं आपकी कोशन पूछे गई हैं साथ ही आपके जो विजल स्पेटिल प्रोसेसिंग वहां पर और जो आपकी वर्किंग मेमरी हैं वहां पर कोशन आते हैं तो उन कोशन का हम मेजरेमेंट कैसे करते ह तो उन पाँचों ।क मिलाकर एक वक्ति की इंटेलीजनसी को मेसर किया जाता है क्यम कैसे मेजर करेंगे फुल स्केल आई क्यूज यहनेकी पूरे टेस्ट पर उस वक्तिकी आई क्या कितनी आए है तो आपके पास तो क्या है刃 देखाए या ने की च no पेपरों में आपके कितने मांक्स आई हैं यानि कि आपने 400 में से कितने मांक्स गेन किये हैं और फिर वर्बल का मतलब लगा लेजिए आपके कि इंग्लिश में आपके कितने नंबर आई हैं हिंदी में कितने मांक्स आई हैं नोन वर्बल आपके जो आपके कंपल से सब्जक् किसी ने psychology ली है किसी ने geography ली है तो उसमें आपके कितने questions आई है ऐसे ही समझाने के लिए बताया है कि full scale IQ measure किया जाता है वरबल IQ measure किया जाता है और नोन वरबल IQ measure किया जाता है तो यह क्या है हमने देखना कि Stanford बीने scale में कैसे एक IQ को निकालेंगे और उसके लिए क्या क्राइटेरिया यहां पर fix किये गई है mainly अब देखिए आपने पूरा scale मैंने आपको करवा दिया है तो आपको यहां से क्या समझ में आया कि जो हमारा stand for being a test है वो क्या है आपका age scale हम इसको scale भी तो बोल सकते हैं क्योंकि हमने क्या देखा है कि हर जो revision किया गया है वहां पर age apply किये गई है कि यह test इतनी age से लेकर इतनी age तक के बच्चों पर apply किया जाएगा तो यह से हमारा क्या है यह जो बीगने scale है यह complete हो जाता है I hope आपको यह अच्छा लगा होगा कि अब तक आपने civs का नाम सुना था जो हमारे psychology के अलावा दूसरे student है जो हमारे pedagogy के लिए है कि जो test 1905 में आया था सिर्फ यही सुना है पर आज आपको मैंने उसकी detail करवाई है कि यह क्यों आया था किसने बनाया था क्यों बनाया गय IQ का concept आया है intelligence quotient इन सब को मैंने लास्ट वीडियो में करवा दिया था तो उसका link मैं description में डाल दोंगी आप वहां से link open करकी इस वीडियो को देख सकती है तो अब हमारा intelligence के chapter चल रहे है topic चल रहे है तो यहां से कल आपको intelligence की थूरिज करवाई जाएंगी फिर इसके test test यानि कि individual test, group test, variable test, non-verbal test, performance test यह क्या होते हैं तो ऐसे हम अपनी intelligence को जल्दी ही complete कर लेंगे तो तब तक के लिए आप इनी वीडियो को देखें अगर आपको कोई concept समझ में नहीं आता है कहीं आपको problem है तो please आप मुझे comment भी करें अगर आप comment नहीं करना चाहते तो मुझे email भी कर सकते हैं मैं वहां से आपकी जो problem है उसको solve कर दूँगी तो मिलते हैं नई वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद और अपना ध्यान रखें अपना ख्याल रखें